Subscribe कीजिए Phenomenal Guruji चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और देखें टेक वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, Phenomenal Guruji YouTube चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं सैमसंग गैलेक्सी के M series व F series के स्मार्टफोन, तो दोस्तों यहाँ पर आ चुके हैं सात नए update. तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला जो update निकल के आ रहा है दोस्तों, सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र के अंदर यहाँ पर व्हाट्स न्यू पर मेंशन किया गया है क्या क्या चेंजेस हुए हैं, और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों वर्जन नेम आपको मेंशन किया गया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इम्प्रूवमेंट में लिखा है कि डार्क मोड में इम्प्रूवमेंट किया गया है, टैबलेट यूआरएल बार में इम्प्रूवमेंट किया गया है, टैब ग्रुप सपोर्ट को यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये आपको व्हाट्स न्यू पर मेंशन किया गया है दोस्तों। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका साइज़ और ये डेट आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये आपको update देखने को मिलता है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट update की। तो ये update आपको मिल रहा है लॉक स्टार के अंदर, ये गुड लॉक का फीचर है दोस्तों। इसका लेटेस्ट वर्जन आ चुका है two point one point double zero point two nine. ये आप इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों और update कर सकते हैं, और इसका भी आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट update की। तो ये update दोस्तों निकल के आ रहा है क्विक स्टार के अंदर। क्विक स्टार का भी दोस्तों लेटेस्ट वर्जन आ चुका है, तो इसे भी आप update कर सकते हैं। इसका भी आपको हम जो ऐप है प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों नेक्स्ट update निकल के आ रहा है क्लॉक फेस के अंदर। क्लॉक फेस का भी दोस्तों लेटेस्ट वर्जन आ चुका है, तो इसे भी आप update कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दोस्तों कुछ न्यू फीचर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट update दोस्तों निकल के आ रहा है साउंड असिस्टेंट के अंदर। इसका भी जो है लेटेस्ट वर्जन दोस्तों आ चुका है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको इसका वर्जन नेम देखने को मिल जाता है दोस्तों four point two point zero one point two. ये लेटेस्ट वर्जन जो आप दोस्तों update कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों नेक्स्ट update की, तो ये update दोस्तों आपको मिलता है वंडरलैंड के अंदर। वंडरलैंड का भी दोस्तों लेटेस्ट वर्जन आ चुका है, तो इसे भी आप update कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री लाइंस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं इसका लेटेस्ट वर्जन नेम। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट update की बात करें तो ये update दोस्तों आपको मिलता है कीस कैफ़े के अंदर। कीस कैफ़े का भी दोस्तों लेटेस्ट वर्जन आ चुका है, तो ये भी दोस्तों मेंशन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वर्जन नेम। तो ये सारे update आपको देखने को मिलते हैं। अगर इन update को आप इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने स्मार्टफोन के अंदर, तो डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram Group का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके दोस्तों update कर सकते हैं। बाकी इंटरनेट ब्राउज़र जो है सैमसंग का लेटेस्ट वर्जन आया है वो आपको गैलेक्सी स्टोर में देखने को मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैश टैग Phenomenal Guruji.